आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friend, the question is, हमको यहाँ क्वेश्चन में दिया गया in the Newman projection for two two dimethyl butane. तो टू टू डाईमिथाइल ब्यूटेन का जो स्ट्रक्चर दिया है, Newman प्रोजेक्शन दिया है, वो आपको इस तरीके का दिया है, ठीक है। तो इसमें जो X and Y can respectively be, मतलब जो X और Y हो सकते हैं वो क्या-क्या हो सकते हैं, ठीक है। सो हमको यहाँ पर Newman प्रोजेक्शन बनाना किसका, टू टू डाईमिथाइल ब्यूटेन। तो टू टू डाईमिथाइल ब्यूटेन का जो मैं स्ट्रक्चर बना रहा हूँ वो इस तरीके से बनेगा। आ, यहाँ सी एच थ्री मतलब जो आपका स्ट्रक्चर है टू टू डाईमिथाइल, और यहाँ आपका क्या सी और ये एच, ठीक है, ये एच और ये इस तीसरा कार्बन हो गया, ये चौथा कार्बन हो गया, और दूसरे पोजीशन पर आपका दो मिथाइल ग्रुप है, ये लो, ये हो गए आपके, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं, टू कार्बन्स को हम लोग चूज करते हैं इसमें Newman प्रोजेक्शन को, एक बैक साइड रहता है, एक आ, आगे मतलब फ्रंट साइड रहता है, ठीक है। तो फ्रंट कार्बन और बैक कार्बन को हम लोग यहाँ पर रिप्रेजेंट करते हैं और बाकी जो है उसमें इस तरीके से आपका लगा रहेगा, ठीक है। तो अगर हम बात बोलें कि हम यहाँ से देखें, इधर साइड से देखें, तो हमको ये जो कार्बन है ये फ्रंट कार्बन दिखेगा। और फ्रंट कार्बन को हम लोग क्या मानते हैं, आ, जो है Newman प्रोजेक्शन में हम लोग क्या करेंगे, ये, ये हो गया आपका फ्रंट कार्बन। और फ्रंट कार्बन पर दो हैं हाइड्रोजन, तो मैंने दो हाइड्रोजन लगा दिए, ठीक है, यही होगा ना, ये फ्रंट कार्बन है। तो यहाँ पर आपके दो हाइड्रोजन है, इसी जैसा बनाना है हमको, ठीक है। और यहाँ पर लगा हुआ है आपका एक्स, तो यहाँ पर हमारे इस कार्बन पर एक और ग्रुप कौन सा लगा हुआ है, C S three, so this is the front carbon, ठीक है। सो ये आपका फ्रंट कार्बन है, तो मतलब एक्स का वैल्यू तो आपका सी एच थ्री यहाँ से देखने को मिल गया, ठीक है। अब इसके बाद जो, इसके बाद जो आपका बैक कार्बन है वो आपका ये हो गया। सो बैक कार्बन को यहीं पे पीछे साइड है और उसके साथ लगे हुए हैं आपके क्या, आ, आ, तीन मिथाइल ग्रुप लगे हुए हैं, तो वन टू, तो सी एच थ्री, दूसरा सी एच थ्री एंड तीसरा सी एच थ्री, ठीक है सर। दिस इज दी, मतलब तीसरा uh, जो है आपका ये है आपका सी एच थ्री। तो हमको यहाँ पर जो है ये वाई था और यहाँ पर हमको देखने को इसका जब Newman प्रोजेक्शन बनाया गया वो आपको क्या मिल रहा है, यहाँ सी एच थ्री मिल रहा है। सो वाई का क्या हो जाएगा, यहाँ पे सी एच थ्री हो जाएगा। तो एक्स और वाई क्या क्या हो जाएंगे, दोनों ही सी एच थ्री हो जाएंगे। तो C S three and C S three जो ऑप्शन है वो आपको डी में दिया है, सो डी इसके लिए क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।